मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों को मेरा नमस्कार आप सब कैसे हैं और यह रही आपकी टीजीटी पनेश्या की क्लास नमबर 73 बहुत अच्छी क्लास होने वाली क्योंकि इसमें क्लेटल से रिलेटिड पांच्छे अच्छे कोषटन्स हम कवर करेंगे तो आपको कुछ नहीं करें केवल ध्यान से सुनते चलना ठीकिए न टो बस एक एक करके सुनते चलना बेटा कह रहे हैं कि एक्सिस वर्टिब्रा जो है उसको अगर पहचानना हो तो कैसे पहचानोगे तो आप बोलोगे की ओड़न्ट्वाइड प्रॉसस से पहचानेंगे कैसे पहचानोगे बेटा ओड़न्ट्वाइड प्रॉसस क्या बोला हमने जो हमने बोला उस शब्द को दोहराने का प्रयास करें ओडॉन्ट्वाइड प्रॉसेस है ना पेटा क्या बुला ओडॉन्ट्वाइड प्रॉसेस कि सुनते चलना द्यान पूरव कि एक चीज ठीक है अच्छा आगे बढ़ो फिर कह रहे हैं कि ग्लीनाइड कि दिहान देना ग्लीनाइड केवर्टी इस फाउंड इन प्रेक्टोरल गर्डिल आपने देखा होगा जो स्कैपिला होता है इसको बोलते हैं तो इसमें ओपर जैसे इस तरह का ट्रेंगूलर शेप होता है फिर यहां से यह हूमरश निकल के आता है तो यह जो नीचे की इस प पहली बात क्या थी कि access vertebra identified by odontoid process दूसरी बात क्या थी कि glenoid cavity जो है वो pectoral girdle pectoral girdle में पाई जाती है scapula के पास अंश मेखला बोलते हैं बिटा एक होती श्रोणी मेखला एक होती अंश मेखला तो I am talking about the अंश मेखला that is pectoral girdle और श्रोणी मेखला का मतलब होता है बेटा pelvic girdle ठीक है ना चलो आगे देखो end of long bones जितनी भी बड़ी बड़ी bones है उनका जो last का area होता है last की जो surface होती है उसको कौन cover करता है बेटा cartilage cover करता है end of long bones are covered with cartilage end of long bones are covered with cartilage अब पूछो भीया cartilage कौन बनाता है तो chondriocytes cartilage बनाने की जिम्मेदारी किस की होती है chondriocytes cartilage कौन बनाता बेटा chondriocytes voxman canal जो है वोलक नहीं पढ़ते है else island होता है voxman canal जो है वो किसमें पाई जाती है bones of mammals voxman canal जो है वो किसमें पाई जाती है bones of mammals voxman canal किसमें पाई जाती बेटा bones of mammals सुनते चलना बस एक एक करके turner syndrome भ्यान दे न turner पहले down syndrome है पहले उसको समझ लो थोड़ा सा यह जो down syndrome है यह क्या होता है यह trisomy of 21st chromosome वह भी autosome trisomy down syndrome 21st chromosome में होता है autosome में ठीक है 45 plus xx या xy यह अगर कभी आपके में question पूछा जाएगा down syndrome लिखाओगा तो बस यही मिलेगा लिखा हुआ सीधा इसी पर आपको टिक लगाना है अब आजाओ sorry turner syndrome यह female में होता है ज़्यादा था यह non-disjunction sex chromosome के disjunction से होता है non-disjunction of sex chromosome 44 लिए ना 44 plus x ओ लिखा है ओ माने नहीं एक x chromosome गया हो जाता है आई बात समझ में देखो कुल मिलाकर एक तरह से देखा जाए तो 46 गुड़सूत्र होते है यह हम लोग महिलाओं के विशे में पढ़ना है turner syndrome female में होता है ठीक है turner syndrome जो disease किस में होती है females में और क्लाइन filter किस में होती है male में फिर से सुनो turner किस में होती है turner होती है female में और क्लाइन filter किस में होती है male में क्लाइन filter का आप कैसे पहचानोगे मरीज उसको गाइने को मेस्टिया होगी मतलब breast का development होगा और इस इस आदमी के testies जिसको हम बोलते हैं वरशन वो छोटे छोटे होगे turner syndrome की female को कैसे पहचानोगे height बहुत कम होगी height कम होगी और femaleness नहीं होगी थोड़ी-थोड़ी male-ness होगी और femaleness में सबसे main बात जो ये structure याद है ovary की निकलने वाला तो oocytes या ovary reduced होती reduced ovary is found in which disease in female answer is turner syndrome answer is turner syndrome बात समझाई इतनी की नहीं समझाई reduced ovary is found in turner syndrome client filter किसको होता है male को turner किसको होता है female को down syndrome तो आपको बच्चों में देखने को मिलता ही है ठीक है तो ये इनके formula बहिया था यहां रखना यही main है यही पूछे जाते हैं ज़्यादा से ज़्यादा cranial capacity of java man 900 cc java man की cranial capacity कितनी होती है 900 cc 900 cubic centimeter अगर बोनी फिशेज हैं तो उनका material क्या होगा excretory urea boni fishes का excretory material क्या होगा urea भूलना नहीं boni fishes का excretory material क्या होगा बेटा urea excretory middle boni fishes का क्या होगा urea pineal body के क्या क्या काम है कुछ पता है आपको हम बताते हैं आपको pineal body का पहला काम skin को lighten करना जिससे इस समय सब हम लोग घर पे रह रहे हैं धूप नहीं पड़ रही धूप नहीं पड़ रही तो pineal body milanine नहीं बना रही है हमारी तुचा को आदेश दे देती है pineal gland कि चलो milanine बनाओ धूप से बचाओ ultraviolet rays से बचाओ लेकिन अब हम बाहर नहीं निकल नहीं तो सब थोड़े थोड़े गोरे हो गए हैं हम भी थोड़े से गोरे हो गए हैं ठीक है फिर control of sexual behavior ठीक और third one is regulate the period of puberty females में puberty पहले आ जाती है male में थोड़ा देर से आती है एक बार इस page को पुना पढ़ते हुए समझ ना अगर हमें excess vertebra को पहचानना है तो हम odentroid process देख लेंगे glenide cavity से हम pectoral girdle की पहचान कर सकते हैं बड़ी bones के जो cover long cover होते हैं last में surface होती वो cartilage से धकी हुई होती cartilage बनाता है कौन है condriocyte बनाता है worksman canal सुना है हाँ बिल्कु सुना है किस में पाई जाती है mammals की bone में पाई जाती है अच्छा ठीक है बई down syndrome सुना है बिल्कु सुना है trisomy of 21st autosome होता है turnus syndrome के बारे में जानते हो हाँ female को होता है client filter किसको होता है male को होता है दोनों में एक ही चीज़ है non disjunction of sex chromosome non disjunction of sex chromosome client filter में xxy client filter में xxy और turnus syndrome में x0 xo भी बोल सकते हो x0 भी बोल सकते हो ठेक है चलो आगे देखके हैं फिर cranial capacity के बारे में अगर हम बात करें जावा मानों की तो 900 CC होती है ठीक अच्छी बात है boni fishes का excretory metal क्या होता बेटा urea होता है और अच्छी बात है penial body के बारे में जानते हैं हाँ बिल्कुल जानते हैं यह penial body जो है यह light in the skin color skin के color को light करती है control करती है sexual behavior को regulate करती है period of puberty को समझ में आगया दूसरी slide पे आते हैं सुनते चलना बत ध्यान से vestigial organ in man मनुष्य में vestigial organ कौन कौन से है vestigial organ man तो बहिए दखो कुछ लोग tail vertebrae कहते हैं बिल्कुल सही कुछ लोग कहते है निक्टी ट्रेटिंग में बिल्कुल सही कुछ लोग कहते हैं बहुत सही तीनों सही है लेकिन कुछ बेवकूफ कह देते हैं nail एकदम गलत नाखून जो है वह अवशेशी अंग नहीं है vestigial organ नहीं है नाकून नहीं होगा तो बत्ती जलाने के लिए जो switch दबाते हो वो दबाने ही पाऊगा क्योंकि हड़ी नलाश तक नहीं होती हड़ी पहले खतम हो जाती nails ही support करते है ठीक है तो nails हटना अच्छी बात नहीं है चलो बहुत अच्छा कोशन है परशन नमबर 357 energy transfer एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल में कितने परसंट का loss हो जाता 10% का इस नियम को क्या कहते हैं वीडियो के लाश्ट में बताईएगा और यह नियम किसे ने दिया था इस नियम को क्या कहते हैं और यह नियम किसने दिया था सुन लो बटा energy transfer from one traffic level to another एक traffic level से दूसरे traffic level में energy कितनी ट्रांसफर होती है 10% सुनते चलियो गालला ठिक 10% इस नियम को क्या कहते हैं और यह नियम किसने दिया था इसका उत्तर वीडियो के अंत में जरूर दीजिएग कि द्रम इनके बारे में जानते हो बिल्कुल जानते हैं सेकंड्री जो होती है सेकंड्री जहां सेकंंड्री हाँ जायस है इपायल सब्सक्सका प्र्योंक कर समाझ hå क्वाट अच्छां तो करें कि जो डूरा मैन है बेटा जो डूरा मैन ने वो प्रिजेंट है इनर रीजन ओफ सेकंडरी वूड ठीक अच्छी बात है अच्छा सिक्स्टीन सेल्ड जो होता है वो क्या कहता है ऐसा भूरूर जिसमें सोला कोशिकाएं बन चुकी उसको हम क्या कहते हैं बेटा सोला कोशिकाएं 16 सेल्ड ऐसा भूरूर जिसमें क्या बन चिकाएं हो सोला कोशिकाएं उसको मौरूला कहते हैं इंब्रियो एट 16 सेल्ड स्टेज डेट इस इनन और मौरूल फर्न में कुछ फ्राउंस होती है जैसे लीफ होती है उसी तरह का है समझ लो इंडूसियम पूछा जा रहा कि किसमें पाया जाता है आपको बिल्कुल शावधानी से बोलना है कि फर्न में पाया जाता है इंडूसियम किसमें पाया जाता है राजा बेटा फर्न में पाया जाता है है ना initiation मानने क्या होता बेटा सुरुवात करना जैसे मालो हम ग्रूप में बैटे है और किसी का इंतिजार करना है कि वो आए तो सुरुवात हो तो हम लोग क्या कहते है हम लोग कहते है इंको बता रहे हैं सेकंड हम लोग कहते है आओ जी तुमारी कमी थी आओ जी ये ट्रिक है छोटी सी लोग भूल जाते हैं ना अब नहीं भूलोगे इनिशियेशन कोड़ाउन के बारे में बात हो रही है किसके बारे में बात हो रही है इनिशियेशन कोड़ाउन के बारे में Matthew Nean ڈھیان देना ब liters important question है म्टिंद नहीं यह क्रोमोपेटें पेंक पिपेट जाकर घ्रम में क्रिला मैं पूचा जाए क्लैंप कदेंए चलो किल मुसे आप बताना एक कोश्च यह बताना 377 वल दूसरा बताना यह क्लैंप connection क्या है बस यह जान लो कि यह किस जगह पाया जाता है इस order में किस class में पाया जाता है that is besidio mycetes besidio mycetes ठीक है साइकस का जो pollination होता है वो पूछ रहे कितनी cell stage पे shedding होती है pollination कितनी cell stage पे होता है आप बोलोगे in psychos the pollination occurs at three cell stage in psychos the pollination occurs in three cell stage बूलोगे तो नहीं पक्का चलो आगे बड़ते हैं दा बायो मॉस औफ ऑफ ऑग्जिन इज अवीना करवेचर टेस्ट बहुत important question है बहुत ज्यादा पूछा जाने वाला प्रश्ण यह बायो ऐसे टेस्ट है ना जो ऑग्जिन का यह पता है कुछ नहीं चूत है उसका ठीक एपिकल बड़ आप कह सकते हो अगर हम इसको नाम दे तो हम इसको क्या नाम दे सकते हैं हम इसको कहेंगे एपिकल श्रंब हैं उसको कहेंगे करुण बड़ यह वह सूरज भगवान ये कौन होगए हमारे सूरज भगवाद तो सूरज भगवाद की किरन किस पर पड़ी किस पर पड़ी इस apex पर तो पता है आपको जो oxygen है कहाँ निकलेगा oxygen निकलेगा ये dark side में कहाँ निकलेगा dark side में अब ध्यान देना मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना जब ये इस side auxin निकलेगा तो इस side growth होगी और अगर ये सिरा color बदलने ज़रा रुखना ताकि समझ में आए अब ये सिरा ना बढ़े नहीं स्वारी गलत बोल दिया ये सिरा क्योंकि यहाँ auxin है तो ये सिरा ज्यादा बढ़ेगा ध्यान देना ये सिर बढ़ेगा नहीं बढ़ेगा तो क्या होगा ये मुड जाता देट इस कॉल्ड करवेचर और यहीं विदी है किसकी सूरज मुखी की जो सूरज की तरफ सदेव मुखिये रहता है आई बात समझ में भगवान जाने आपको समझ में आया कि नहीं समझ में हमने अपनी तरफ से प्रियास किया ठीक है अब बात समझ में शायद आ गई होगी that is known as avena curvature test ये किस में किया जाता है औक जिन में अवीना curvature test किसके लिए होता है बेटा औक जिन के लिए होता है ठीक है तो ये आपने बहुत अच्छे अच्छे अती महत्वपूर्ण पॉइंट पढ़े एक बार और्गन में टेल की वर्टिब्री पुछे कशे रुका निक्टी टेटिंग मेंब्रेन हो गई और वर्मी फार्म अपेंडिक्स क्रमी रूप परिशेशिका कहते हैं इसको क्रमी रूप परिशेशिका वर्मी फार्म अपेंडिक्स और निक्टी टेटिंग मेंब्रेन वही ब वाटर में रहते थे अब जल से अटके ट्रेस्टियल में आगे तो अब जिल्ली के आउश्टा नहीं तो वह सूख कर किनारे आ गई ठीक है आई बात समझ में हम देशी भाशा में समझाने का प्रयास करना यह नहीं समझ लेना कि सूख गई वह वाप कोने में आ गई ऐसा नही ट्रांसफर एक ट्राफिक लेवल से दूसरे ट्राफिक लेवल में कितना होती 10% इस नियम को क्या करते हैं इसके विशह में जानकारी देना लियूरामें कौन सी वुड है कौन सी वुड है सेकंडरी वुड है कौन सा रीजन है इनर रीजन है सेकंडरी वुड का इनर रीजन सब्सक्राइब कर दो कितना प्लेंट था लेकिन एक प्रश्ण अती महत्वपूर्ण की सूची में आता है क्योंकि हर एक्जाम के आए हुए ही प्रश्णों का संक्लन इस वन लाइनर सीरीज में किया जा रहा है तो बस कुछ नहीं करना मस्त होके पढ़ते रहिए टेंशन फरी रहिए खुब रिवीजन करिए खुब क्वेशन लगाई है ठीक ना थैंक यू सो मच बबाए लव यू ओन